नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel success GuruMantra में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं लेकर आई हूँ आपके सामने ctet का जो अभी पेपर हुआ है, first to eighth class, first to fifth class का, उसका बाल शिक्षण केंद्रित जो होता है बाल, उसका पेपर मैं शिक्षण अधिगम का पेपर आपके सामने लेकर आई हूँ। चलिए फटाफट मिला लेते हैं। ये एकदम सटीक आंसर की है, आप इससे मिलाकर अपने नंबर का अनुभव लग, अनुमान लगा सकते हैं। आगे मैं हिंदी इंग्लिश की भी आपको आंसर की बहुत जल्दी ही अवेलेबल करा दूंगी। तो चलिए शुरू करते हैं। बुकलेट सीरीज़ अपने हिसाब से देख लीजिएगा, मैं आंसर्स मिलवा रही हूँ, आप मिलाते जाइए। मैं क्वेश्चन पूछ कर पढ़कर उसका सही आंसर आपके सामने बता देती हूँ। निम्नलिखित में से कौन सी प्रथाएं सार्थक अधिगम को बढ़ावा देती हैं? निम्नलिखित में से कौन सी प्रथाएं सार्थक अधिगम को बढ़ावा देती हैं? तो इसका होगा शारीरिक, सॉरी, सहयोगात्मक अधिगम पर्यावरण और सतत एवं समग्र मूल्यांकन दो और तीन, यानी कि मेरी बुकलेट के हिसाब से इसका तीसरा ऑप्शन सही होगा। तीसरा ऑप्शन सहयोगात्मक अधिगम पर्यावरण और सतत एवं समग्र मूल्यांकन। अगला प्रश्न है, शिक्षक बच्चों की जटिल अवधारणाओं की समझ को किस प्रकार सहज कर सकते हैं? इसका जो आंसर है मेरी बुकलेट के हिसाब से पहला आंसर सही होगा। आंसर होगा अन्वेषण एवं परिचर्चा के लिए अवसर उपलब्ध करा के। अगला प्रश्न तीसरा है, प्रा, एक प्राथमिक शिक्षक, प्राथमिक विद्यालय की अध्यापिका जो बच्चों को एक प्रभावशाली समस्या समाधानकर्ता बनाने के लिए किस प्रकार प्रोत्साहित कर सकती है? तो इसका आंसर होगा बच्चों को सहजानुभूत अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करके तथा उसी पर आधारित विचार मंथन करके। इसका पहला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीयक समाजीकरण एजेंसी का उदाहरण है? द्वितीयक सामाजिक एजेंसीकरण का उदाहरण है विद्यालय तथा मीडिया। मेरे में इसका फोर्थ ऑप्शन सही है, आप अपने में मिला लें। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित अवधि में से किसमें शारीरिक वृद्धि एवं विकास तीव्र गति से घटित होता है? इसका आंसर है शैशवावस्था एवं प्रारंभिक बाल्यावस्था। इसका दूसरा ऑप्शन सही है मेरे में। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है? तो इसका आंसर जो सही है विकास सार्वभौमिक है तथा सांस्कृतिक संदर्भ में इस, इस सांस्कृतिक संदर्भ इसे प्रभावित नहीं करते। इसका पहला ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, व्यक्तिगत भिन्नताओं का प्राथमिक कारण क्या है? तो इसका प्राथमिक कारण है अनुवांशिकता एवं पर्यावरण के बीच जटिल पारस्परिक क्रिया। इसका पहला ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, बच्चों में जेंडर रूढ़िवादिता एवं जेंडर भूमिका अनुरूपता को कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सी पद्धति प्रभावशाली है?
तो जेंडर पक्षपात के बारे में चर्चा इसके बारे में प्रभावशाली होगी, ऑप्शन टू। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने बच्चों को ज्ञान के सक्रिय जिज्ञासु रूप को देखते हुए उनके चिंतन पर सामाजिक एवं सांस्कृतिक विषय वस्तुओं का प्रभाव को महत्व दिया? तो इसका आंसर होगा जॉन बी वॉटसन, दूसरा ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, भाषा के अर्जन के एवं विकास के लिए सर्वाधिक संवेदनशील अवधि कौन सी होती है? तो आपको पता होगा भाषा प्रारंभिक बाल्यावस्था में सीखते हैं बच्चे, इसका तीसरा ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सी लॉरेंस कोलबर्ग द्वारा प्रस्तावित नैतिक विकास की एक अवस्था है? तो इसका आंसर है सामाजिक अनुबंध अभिविन्यास, यानी तीसरा ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, कक्षा कक्षा में परिचर्चा के दौरान एक शिक्षक प्रायः लड़कियों की तुलना लड़कों पर अधिक ध्यान देता है, ये किसका उदाहरण है? तो ये जेंडर पक्षपात का उदाहरण है, ऑप्शन दो। बच्चों के संज्ञानात्मक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सी जीन पियाजे की संरचना है? तो स्कीमा है इनकी संरचना, ऑप्शन दूसरा ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, जी सौ पहेली को करते समय पाँच वर्ष की नजमा स्वयं कहती है कि नीला टुकड़ा कहाँ है? आ, नहीं, वह नहीं, गाढ़े रंग वाला जिससे वह जूता पूरा बन जाए। इस वार्ता को वाय वाय वायगोत्स्की ने किस तरह संबोधित करते हैं? तो इसको पाढ़ या ढांचा संबोधित करते हैं वायगोत्स्की। अगला जो प्रश्न है वो है बच्चों को संकेत देना तथा आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? प्रबलन का उदाहरण है, ऑप्शन दूसरा सही है। निम्नलिखित व्यवहारों में से कौन सा जीन पियाजे द्वारा प्रस्तावित मूर्त संक्रियात्मक अवस्था को विशेषित करता है? इसका तीसरा ऑप्शन सही है, संरक्षण तथा कक्षा समावेशन। अगला प्रश्न, आकलन का प्राथमिक उद्देश्य क्या होना चाहिए? इसका ऑप्शन सही होगा संबंधित अवधारणाओं के बारे में बच्चों को स्पष्टता तथा भ्रांतियों स्पष्टता तथा भ्रांतियों को समझाना। अगला प्रश्न, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा बुद्धि के बारे में सही है? तो पहला ऑप्शन सही है, बुद्धि बहुआयामी है तथा जटिल योग्यताओं का समूह है। अगला प्रश्न, रूही हमेशा समस्या के एकाधिक समाधानों के बारे में सोचती है, इसमें से काफी समाधान मौलिक होते हैं। रूही किन गुणों के प्रदर्शन कर रही है? तो वो सृजनात्मक सृजनात्मक विचारक गुणों का प्रदर्शन कर रही है, इसका ऑप्शन दूसरा सही होगा। अगला प्रश्न, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में उल्लेखित समावेशी शिक्षा की अवधारणा निम्नलिखित में से किस पर आधारित है? तो ये मुख्यतः व्यावसायिक शिक्षा उपलब्ध कराकर अशक्त बच्चों को मुख्य धारा में शामिल करने पर आधारित है, इसका पहला ऑप्शन सही होगा। अगला प्रश्न, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में वंचित समूह से संबंधित विद्यार्थियों द्वारा सहभागिता कम होने की स्थिति में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? तो इसका पहला ऑप्शन सही होगा, अपनी शिक्षण पद्धतियों पर विचार करना चाहिए तथा बच्चों में सहभागिता में सुधार करने के लिए एक नए तरीके को ढूंढना चाहिए। अगला प्रश्न, एक समावेशी कक्षा में एक शिक्षक को विशिष्ट शैक्षिक योजनाओं को सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए, इसका चौथा ऑप्शन सही होगा। पाठ वैफल्य बच्चों के प्राथमिक लक्षण क्या हैं? तो इसका चौथा ऑप्शन सही है, धारा प्रवाह पढ़ने की अक्षमता। अगला प्रश्न, संवेग एवं संज्ञान एक दूसरे के से सन्निहित है, एक दूसरे से सन्निहित है, चौथा ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, संरक्षणवादी ढांचे में अधिगम प्राथमिक रूप से अवबोधन की प्रक्रिया पर केंद्रित है, पहला ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, अलेख घटनाओं के बारे में बच्चों द्वारा बनाए गए सहजना सहजानुभूति सिद्धांतों के संदर्भ में एक शिक्षिका को क्या करना चाहिए? बार बार याद कराने के द्वारा एक सही सिद्धांत पर बल से बदल देना चाहिए, चौथा ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, बाल केंद्रित शिक्षा शास्त्र की क्या विशेषता है? उसकी विशेषता है बच्चों के अनुभवों को प्रमुखता देना, तीसरा ऑप्शन सही है। अगला प्रश्न, संरक्षणवादी सिद्धांतों के अनुसार अधिगम के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? अधिगम क्रिया विनियोजित नियोजन के द्वारा ज्ञान की संरचना प्रक्रिया है, पहला ऑप्शन सही है। विद्यार्थी को स्पष्ट उदाहरण एवं गैर उदाहरण देने का क्या परिणाम है? इसका जो सही ऑप्शन है वो है अवधारणात्मक परिवर्तनों को प्रोत्साहित करने के लिए ये एक प्रभावशाली तरीका है, इसका ऑप्शन दूसरा सही है। आखिरी प्रश्न है, चाइल्ड बच्चों को अधिगम गतिविधियों में भागीदारी करने के लिए लगातार पुरस्कार देना व दंड का प्रयोग करने पर क्या प्रभाव पड़ता है? अधिगम में बच्चों की स्वाभाविक अभिरुचि तथा जिज्ञासा कम हो जाती है, इसका पहला ऑप्शन सही है। दोस्तों उम्मीद करती हूँ आपने अपने सभी ऑप्शन मिला लिए होंगे, जिसके कितने सही हैं प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैं जल्दी ही बाकी जो पार्ट्स हैं इसके वीडियोस लेकर आपके सामने हाजिर होंगी। अपना साथ बनाए रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।